नमस्कार साथियों, आप सभी के लिए यूजीसी की तरफ से एक नई गाइडलाइन जारी होने वाली है। और जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे स्क्रीन पे कि यहाँ पे है कि एक साथ दो degree course कर सकेंगे विद्यार्थी। तो इस खबर को अगर हम लोग डिटेल में पढ़ें तो यहाँ पे यूजीसी के चेयरमैन ने कहा है कि विश्वविद्यालय स्तर पे इस तरीके के कोर्स निर्भर करेंगे और राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी इसकी सिफारिश की गई है। तो चलिए पूरी बात को समझते हैं कि इसका, इस खबर का, इस न्यूज़ का मतलब क्या है। देखिए, अभी तक ये होता था कि एक साथ दो degree course करना वैलिड नहीं माना जाता था सेम टाइम सेम ड्यूरेशन में। लेकिन अभी आपके सामने देख रहे होंगे गाइडलाइन ये एक दो दिन में जारी हो जाएगी यूजीसी की तरफ से, और इसके अनुसार आप एक समय में एक साथ दो degree course कर पाएंगे। अब इसके लिए कुछ छोटे-छोटे नियम बनाए गए, जैसे कि अगर आप दो कोर्स एक साथ कर रहे हैं, दो degree course, तो या तो ये ऐसे कर सकते हैं कि सुबह और शाम की शिफ्ट में हो जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक फिजिकल मोड में हो, दूसरा ऑनलाइन मोड में हो, ठीक है। या फिर ऐसा हो सकता है कि दोनों की पढ़ाई ऑनलाइन मोड में हो जाए। तो इस तरह से जो है आप कर सकते हैं। अच्छा, इसके पहले क्या होता था? इसके पहले ये होता था कि फिजिकल मोड में ही दो कोर्सों में दाखिला लेने पे छात्रों के सामने उपस्थिति का संकट पैदा हो जाता था। तो इस तरह की स्थिति ना आए तो इसलिए बीच का रास्ता निकाला गया है कि आप ऐसा कर सकते हैं कि जैसे एक में क्लास आपने मॉर्निंग शिफ्ट में लिया, दूसरे में इवनिंग शिफ्ट में लिया, या फिर ऐसा कर सकते हैं एक ऑफलाइन कोर्स में ले लिया दाखिला, एक ऑनलाइन कोर्स में, या फिर दोनों ऑनलाइन कोर्स में। इस तरीके से ये आप कर सकेंगे। विभिन्न प्रकार के न्यूज़पेपरों में ये खबर जो है पब्लिश की गई है आज, और एक दो दिन में यूजीसी की तरफ से एक कंप्लीट गाइडलाइन आ जाएगी। तो उस गाइडलाइन को हम लोग और डिटेल में चर्चा करेंगे। बाकी कुछ और न्यूज़पेपर में आप देख सकते हैं यहाँ पे दो पूर्णकालिक degree course एक साथ कर सकेंगे विद्यार्थी, ऐसा यूजीसी के द्वारा कहा गया है। यूजीसी ने हरी झंडी इस संबंधित दे दिया है। तो ये आप सभी के लिए अच्छी और महत्वपूर्ण खबर है, ठीक है। यहाँ पे भी इस न्यूज़पेपर में आप देख सकते हैं कि यूजीसी के चेयरमैन ने कहा है कि विद्यार्थी चाहें तो एक ही विश्वविद्यालय से एक समय पे दो कोर्स कर सकेंगे। तो कहीं ना कहीं ये आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी बात होगी, जब ये पूरी तरह से लागू हो जाएगा तो कहीं ना कहीं आप सभी के लिए यूज़फुल होगा। अच्छा, इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन तरह से हो सकेंगी दो degree, मतलब ये जो दो degree आप एक साथ लेंगे तो उसके तीन माध्यम हैं। पहला ऐसा कि वे दोनों शैक्षणिक कार्यक्रमों को फिजिकल मोड यानी कक्षा में जाकर पढ़ सकते हैं। मतलब जैसे कोई भी स्टूडेंट है तो आप जो है क्लासेस अपना फिजिकली पढ़ सकते हैं, मतलब क्लासरूम में। बस थोड़ा सा ये होना चाहिए कि एक कोर्स की कक्षा का समय दूसरे के साथ मैच ना करता हो। इसीलिए मैंने भी थोड़ी देर पहले बोला कि एक आप मॉर्निंग शिफ्ट में कर सकते हैं, एक इवनिंग शिफ्ट में। दूसरा रास्ता ये हो सकता है कि एक पाठ्यक्रम क्लास में जा करके और दूसरा ऑनलाइन मोड या दूरस्थ मोड, मतलब जो डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम होते हैं, तो एक आप ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से कर सकते हो, दूसरा डिस्टेंस लर्निंग से। तीसरा रास्ता ये हो सकता है कि दोनों ही पाठ्यक्रम ऑनलाइन या डिस्टेंस एजुकेशन के माध्यम से कंप्लीट किया जाए। तो ये तीन माध्यम या तीन रास्ते हैं आप सभी के लिए कि कैसे आप एक साथ दो degree course में पढ़ाई कर पाएंगे। कंप्लीट इसकी जो गाइडलाइन है यूजीसी के द्वारा आने वाले एक दो दिन में जारी की जाएगी और जैसे ही वो जारी की जाएगी फिर जो है मैं आप सभी को उसको और डिटेल में समझाऊंगा। तो इस खबर को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें जो कि सोच रहे होंगे कि एक साथ हम दो degree course कर लें, टाइम की बचत होगी, तो कहीं ना कहीं आप सभी के लिए ये यूज़फुल न्यूज़ है। चलिए, thank you everyone.